यह Bible in One Year का हिंदी प्रकरण है 31 दिन इशु की तरह नेत्रित्व कैसे करें बहुत कम लोग हैं जिन्होंने Ken Blanchard से बढ़कर लोगों और कमपनियों के दैनिक प्रबंद पर प्रभाव डाला है वर्ष 1952 में उन्होंने लिखा The One Minute Manager जिसकी कॉपियों की बिक्री 130 लाख से जादा हो गई थी यह पुस्तक बहुत ही कम समय में सफल हुई यहां तक की उन्हें इसकी सफलता का श्रेय लेने में कठिनाई होने लगी उन्होंने परमेश्वर के बारे में सोचना आरंब किया उन्होंने बाइबल पढ़ना आरंब किया वे सीधे सुसमाचार की और गए वे जानना चाहते थे कि इशु ने क्या किया था वे बहुत प्रभावित हुए कि इशु ने कैसे बारह साधारण और अविश्वसनीय लोगों को बदल कर प्रथम पीडी के गतिविदियों का अगवा बना दिया था जो 2000 साल बाद भी संसार के इतिहास को प्रभावित कर रहे हैं वे इस बात को जानना चाहते थे कि उन्होंने प्रभावी अगवाई के बारे में जो कुछ कहा था उसे इश्व ने संपूर्ण सिधता से इस प्रकार कर दिया है जो केन के बयान या वरणन करने की क्षमता से कहीं जादा है इश्व आत्मिक अगवे से बढ़कर हैं वो व्यावहारिक और प्रभावशाली नेतरत्व का आदर्श सभी संस्था सभी लोग सभी परिस्थितियों के लिए बताते हैं परिणाम स्वरुप केन ब्लेंशार्ड ने लीड लाइक जीजस इश्व की तरह नेतरत्व करें सेवकाई की स्थापना की जिससे लोगों को प्रेरीत और सक्षम बनाया जाए बिलकुल वैसा ही करने के लिए जैसा इश्व ने नेतरत्व किया था इश्व अब तक के सबसे महान अगवे रहे हैं इस पध्यांच में हम दाउद और अयूब जैसे दो महान लोगों के साथ इश्व के नेतरत्व के गुणों को देखेंगे पुरानानियम भजन सहिता अठारा का एक से छे अगवे की अराधना इसराइल के इतिहास में दाउद महान अगवों में से एक थे उन्होंने अब तक के बहुत सुंदर अराधना के गीतों को लिखा है हजारों वर्षों के बाद भी परमेश्वर के लोग अराधना में दाउद के भजन सहिता का उपयोग लगातार करते हैं इस भजन सहिता में हम देखते हैं कि दाउद की अराधना और प्रार्थना उसका मूल सिध्धान्त है जिस पर उसकी अगवाई स्थापित है कठिन और विरोध के बीच में वह कहते हैं मैंने अपने परमेशवर को पुकारा, मैंने अदभुद परमेशवर की दोहाई दी इसका परिणाम परिस्तितियों में अदभुद परिवर्तन है जो सफलता की और बढ़ने लगी जिसने अपने गीतों द्वारा धनिवाद प्रगट करने के लिए दाउद का नेत्रत्व किया चाहे कठिनाईयां हो या सफलता, प्रार्थना और अराधना की नीव पर अपने जीवन का निर्मान करने के लिए दाउद के उधारन का अनुसरण करें परमेश्वर के प्रती प्रेम ही आराधना का आरंब है मैं आप से उत्साह पूर्वक और भक्ती पूर्वक प्रेम करता हूँ हे प्रभू तु मेरा बल है दाउद परमेश्वर के लिए अपना प्रेम, स्तुति और धनिवाद प्रगट करते हैं उन्होंने शत्रूओं का, मृत्यू का और विनाश का और दुख का सामना किया था जब वे पीछे मुड़ कर देखते हैं तब वे पाते हैं कि परमेश्वर ने उनकी दोहाई को सुना है और उन्हें उनके शत्रूओं से बचाया है एक वर्ष में बाइबल की मार्जिन में मैंने पिछले कुछ वर्षों में सहायता के लिए विनिती की सूची तयार की है जिस तरह से परमेश्वर मेरी विनिती सुनते हैं उसे देखना अद्बुद है इसी तरह से बहुत सी प्रार्थनाओं का उत्तर दिया गया है हलांकि अभी तक पूर्ण रूप से नहीं मिला है परमेश्वर का धनिवाद करना ना भूलने में लिखित प्रमान मेरी सहायता करते हैं हे प्रभू मेरा बल मैं आपका धनिवाद करता हूँ कि जब कभी सहायता के लिए मैंने आपको पुकारा है आपने मेरी आवाद सुनी है आने वाली चुनौतियों के लिए फिर से मैं सहायता पाने के लिए आपको पुकारूंगा इसका क्या मतलब है व्यवहार में इशु की तरह नेत्रत्व करना नमबर एक आप जो हैं उस अवस्था से बढ़कर नेत्रत्व करें अधिकार और संपत्ती के संदर्ब में आप क्या करते हैं या आपके पास क्या है इससे कहीं ज़्याद महतुपूर्ण यह है कि आप कौन है कुछ क्षेत्रों में इशु के अधिकार उचे पद के कारण नहीं आते यह व्यक्ती कौन था यह उसे आता है उनके पास स्वाभाविक अधिकार है उनके पास संपूर्ण आत्म विश्वास था जिसकी उन्हें यह कहने में अवश्यक्ता थी प्रभु को इसकी अवश्यक्ता है यहाँ पर किसी भय या प्रतिग्या की अवश्यक्ता नहीं थी नमबर दो दयालू और नम्र बने तेरा राज तेरे पास आता है नम्र यह एक अगवे का गुण नहीं है जिसकी संसार उमीद करता है फिर भी यह इशू के मन के नेतरतू में सही है दयालू के लिए ग्रीक शब्द नम्र यानी ध्यान रखने वाला है यह क्रोधी या लोभी के बिलकुल विप्रीत है अभिवान और दिखावे से बचे रहें इशू ने गधे के उपर सवार होकर यरुशले में प्रवेश किया इशू में और इतिहास के अन्य अगूओं जैसे संसारिक धार्मिक गुरूओं में काफी फरक है जिन्होंने धूम धाम के साथ यात्रा की और समारों में दिखावा किया इशू की यात्रा का माध्यम उनकी नमरता को दर्शाता है यह घमंड और अभिमान से बिलकुल विपरीत है जो मानव नेत्रतु में बहुत आसानी से प्रवेश कर जाता है कभी-कभी लोग यह सोचते हैं कि कोमलता और नमरता का मतलब हर परिस्थितियों को जाने देना है लेकिन ईशू को सामना करने में कोई भय नहीं था वे मंदिर के स्थान में गए और जो लेंदेन कर रहे थे उन्हें बाहर निकाल कर सर्राफों के पीठे उलट दिये नेत्रत्व का एक कठिन लक्षन है सहिक्षन को जानकर सामना करना संघर्ष और सामना करना ये नेत्रत्व के दो अच्छे भाग है सामना करने में असफल होना अपने आप में ही एक निर्णय का परिणाम है सामना करना कभी भी आसा नहीं होता लेकिन समझदारी से लागू किया जाए तो यह सासी नेतरतु का एक महतुपूर्ण भाग है इशु की सामर्थ संसार के बहुत से अगवों से अलग थी अंधे और लंगडे मंदिर में उनके पास आए और उसने उन्हें चंगा किया आत्मिक सामर्थ सांसारिक सामर्थ से बहुत ज़्यादा महत्वपून है इसका निर्मान नहीं किया जा सकता है इशु का परमेश्वर के साथ जैसा संबन्ध है अगर उसी प्रकार का संबन्ध आपका हो तब ही यह सामर्थ आती है इश्यू जब सर्राफों का सामना कर रहे थे तब हम देखते हैं कि वे प्रार्थना को लेकर बहुत भावुक थे पूरे सुसमाचार में हम पढ़ते हैं कि इश्यू परमेश्वर के साथ अकेले मिलने के लिए निकल जाते थे यह उनके बल का श्रोत था दाउद की तरह प्रार्थना ही इश्यू के नेतरत्व का केंद्र था प्रभू मेरी सहायता कीजिये कि मैं इश्यू की तरह अधिकार, कोमलता, नमरता, साहस और सामर्थ के साथ नेतरत्व कर सकूँ मैं प्रार्थना करता हूँ कि इश्यू की तरह मेरा बल भी आपके साथ मेरे व्यक्तिगत संबंद के द्वरा आए पुराना नियम अयूब 19 का 1 से 21 के 34 तक अगवे का द्रश्टी कोण अयूब के मित्र लगातार उसके विशय में वियर्थ बातें और जूटी बातें करते थे वे अयूब को खाली और वियर्थ शब्दों से सांतवना देने का प्रयत्न करते थे दूसरी और हम देखते हैं कि अयूब अपनी पीड़ा से वास्तविक संगर्श कर रहे थे जैसे कि विरोधी ने अपने मित्रों का विशलेशन किया, आयूब देखते हैं कि संसार बहुत जटिल है, इस जीवन में बहुत अन्याय है, वह रोते हैं, क्योंकि दुष्ट जीवित रहते हैं, बड़े होते हैं और सामर्थ में बढ़ते हैं, वे अपने वर्ष सम्रुधी म बिताते हैं और शांती से कबर में उतर जाते हैं, कुछ लोग हैं जो परमेश्वर को पूरी तरह से अस्विकार करते हैं, तब आश्चरिचा कितना हो, वे उनसे कहते हैं हम से दूर हो, तेरी गती जानने की हमको कोई इच्छा नहीं रहती, सरोशक्तिमान कौन है कि हम उसक की सेवा करें, हमें उससे विनित्ती करने के द्वारा क्या लाब होगा, फिर भी वे सम्रद्धी और शांती का जीवन जीते दिखाई देते हैं, बाइबल यह कभी नहीं कहती है कि दुष्ट अपने जीवन में नियाय पाएंगे, ऐसा होता भी है, लेकिन दूसरी और वे उ परमेश्वर दोनों के लिए ही जीवन में अनुमती देते हैं, ये ऐसा कहने के लिए नहीं है कि हम अन्याय या निर्दोष के संघर्ष पर संतुष्ट रहें, लेकिन हमें दोनों की ही सामर्द्ध का विरोध करना है, फिर भी यह जीवन का अंत नहीं है, चीजों को सही करन के लिए परमेश्वर के पास सारा अनंत काल है, अयूप पुराने नियम में सबसे अनोखे तरीके से हमारे भविष्ट की आशा की जलक देखते हैं, मुझे तो निश्चे है कि मेरा छुडाने वाला जीवित है और वहां अंत में प्रत्वी पर खड़ा होगा, और मेरे मास क के नाश हो जाने के बाद भी मैं अपने शरीर में परमेश्वर को देखूंगा, अयूप की अंतरद्रष्टी नए नियम के पुनुरुत्थान और अनंत जीवन का पूरवाभास है, एक देवीय अगुए के पास अनंत द्रष्टी कोन होता है, जो मसीही अगुआई को पू के घर के बाकी लोग भी तयार रहें, और आप सुनिश्चित करेंगे कि घर भी तयार रहे, साफ सुत्रा और व्यवस्थित रहे, एक मसीही अगुए के पास अनंत द्रष्टी कोन और आशा होती है, कि अंत में वह मेरा छुडाने वाला प्रत्वी पर खड़ा होगा, अपन आपको तयार करने में, दूसरों को तयार करने में, सुसमाचार प्रचारक, सिश्चिता, पासबां संबंदी, जिम्मेदारी और घर तयार करने, कलीसिया को अधिक मजबूत बनाना और समाज का परिवर्थन में ध्यान के इंद्रित कीजिए, यहा चिंता केवल कलीसिया के अगवे तक सिमित नहीं है मसीही अगवे के पास कारिय और समाज के क्षेत्र में ये तीन मूलभूत आयाम होने चाहिए जैसे उनके विचारों उनके निर्णयों और कारियों में इसके अलावा यह द्रश्टिकोन आपकी योजना और उद्देश्य के लिए आपके विवहार क को परिवर्तित करना चाहिए जब परिस्तियां लोगों के संस्थाओं के या विवस्थाओं के अनियाय के कारण आपकी आशाओं के अनुसार कारिय नहीं करती तब भी आप इस सचाई पर भरोसा कर सकते हैं कि एक दिन पूर्ण नियाय प्रबल होगा प्रभू मैं धनिवाद करता हूँ कि एक दिन मैं स्वयम परमेश्वर को अपनी आखों से देखूंगा मैं उस दिन के लिए तरस्ता हूँ मुझे इस अनंत द्रश्टिकोन के द्वारा हर दिन जीने के लिए सहायता कीजिए मेरी सहायता कीजिए कि मैं इश्व की तरह और ज्यादा बनो और इश्व की तरह नेत्रत्व करों मेरे पिता के अंतिन संसकार के दिन हैंडल्स मसाया ने ये गीत गाया था मैं जानता हूँ कि मेरा उद्दार करता जीवित है ये बहुत ही सुन्दर है और ये विश्वास की महान गोशना है इससे बड़ी तसल्ली मिली हैंडल द्वारा अयूप को पढ़ना और ऐसे असाधारन गीत को लिखना एक अधबुत बात है कई बार अयूप को पढ़ने के बावजूद मुझे हमेशा लगता था कि ये ये शाया से लिया गया है मुझे लगता है कि मैंने अवश्य ही इसके अनेक खत्नों को नहीं पढ़ा होगा मैं खुश हूँ कि हैंडल ने ऐसा नहीं किया आज का वचन मुझे तो निश्च है कि मेरा चुडाने वाला जीवित है और वो अन्त में पृत्वी पर खड़ा होगा अयूब उन्निस का पच्चीस